हेलो दोस्तों इह हिंदी बुर्दो चैनल में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा विंडोस 10 PC में शॉटकट किसे कंट्रोल पैनल को कैसे ओपन करते हैं अगर आपका कंट्रोल पैनल लेक्स टॉप पे नहीं है तो जैसे आपका कंट्रोल पैनल टाइप कीजिए और यहां से आपका कंट्रोल पैनल लेक्स टॉप पे सेंड कीजिए और जैसे उसके उपर राइट क्लिक केजिए और क्रेट शॉटकट पे क्लिक कीजिए जैसे आप क पे shortcut की के box में आप अपनी shortcut की create कीजिए जैसे कि मैं दे रहा हूं control shift c सी तरह आप अपनी shortcut की create कर सकते हैं जैसे control shift a b c और just उसके पर apply पे click कीजिए और उसके बाद ok पे click कीजिए ये देखे आपके control panel की shortcut की create हो गई अगर आपको इसको shortcut की से open करना है तो just control shift shift c press कीजिए ये देखे आपका control panel open हो गया इसी तरह आप easily windows pc में control panel को shortcut की से open कर सकते हैं thank you for watching अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ गया हो तो please like करें share करें और वीडियो के निचे red box में subscribe का बटन है अगर आप ये हिंदी उडियो चैनल को अभी तक subscribe नहीं करें तो please उसके उपर क्लिक करके ये हिंदी उडियो चैनल को subscribe करें इसी तरह और भी interesting वीडियो के लिए thank you very much